दोस्तों, स्मारक हमेशा ऐतिहासिक महत्व की याद दिलाते हैं। प्यार के प्रतीक के रूप में निर्मित इन इमारतों में देश के कुछ सबसे अधिक महत्वपूर्ण किले और महल शामिल हैं। इन ऐतिहासिक इमारतों को आज भी प्यार की मिसाल के रूप में संजोकर रखा गया है। प्रेम, कुर्बानी और कर्तव्य की कुछ सबसे अधिक महाकाव्य कहानियों की साक्षी इन ऐतिहासिक स्मारकों ने हर पीढ़ी को अपनी प्रेम की गाथा सुनाई है। ये कुछ सबसे दुखद और शाश्वत प्रेम कहानियों की गवाह भी रही हैं। प्राचीन समय की वास्तुकला और शिल्प शैली में बने इन ऐतिहासिक स्मारकों की राजसी दीवारें मन को खुश कर देती है। हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने चैनल Gyan Manthan पर। और दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको भारत के कुछ ऐसी ऐतिहासिक इमारतों के बारे में जानकारी दे रहे हैं जिन्हें प्यार की मिसाल माना जाता है। तो चलिए दोस्तों, बतलाते हैं आपको इन ऐतिहासिक इमारतों के बारे में। पहला है फ्रेंड्स Taj Mahal आगरा। दोस्तों, इस पूरे संसार में Taj Mahal से अधिक भव्य और राजसी प्यार का कोई प्रतीक नहीं है। सफेद संगमरमर से बने Taj Mahal को मुगल सम्राट शाहजहां ने 1631 से 1648 ईस्वी के बीच अपनी प्यारी पत्नी मुमताज महल के लिए एक मकबरे के रूप में बनवाया था। उनकी पत्नी की मृत्यु प्रसव के दौरान हो गई थी। मुमताज महल और शाहजहां की याद दिलाने वाले इस मकबरे के भीतर मुमताज महल को दफनाया गया था। उन्हीं के मकबरे के बगल में शाहजहां को भी दफनाया गया था। दोस्तों, Taj Mahal की इमारत के बाहर एक विशाल बगीचा भी है जो आज के समय में कम ही देखने को मिलता है। प्यार की मिसाल Taj Mahal को दुनिया के सात अजूबों में भी शामिल किया गया है। दूसरा है फ्रेंड्स चित्तौड़गढ़ का किला उदयपुर। सातवीं शताब्दी में निर्मित चित्तौड़गढ़ का किला न केवल भारत में सबसे बड़े किलों में से एक है, बल्कि यूनेस्को की हेरिटेज साइट में भी इसे सूचीबद्ध किया गया है। इस स्मारक का मुख्य आकर्षण तीन मंजिला प्राचीन सफेद रानी पद्मावती का महल है जो कमल कुंड के किनारे बना हुआ है। ये किला न केवल विशाल है बल्कि इसकी वास्तुकला और शिल्पकला भी पर्यटकों को काफी ज्यादा हैरान करती है। यह किला अपने आप में जटिल रूप से नक्काशीदार जैन मंदिरों, सजावटी स्तंभों, जलाशयों, भूमिगत तहखानों और बहुत अधिक उत्कृष्ट वास्तुशिल्प प्रदर्शनों से सुशोभित है। राजसी चित्तौड़गढ़ किला रानी पद्मिनी और राजा रतन रावल सिंह की ऐतिहासिक प्रेम कहानी का प्रतीक है। राजा ने रानी पद्मिनी को स्वयंवर में कठिन परीक्षणों और परीक्षा के बाद जीता था एवं अपनी प्रिय रानी के रूप में चित्तौड़गढ़ किले में लाए थे। दोस्तों, इस किले की दीवारें आज भी उनकी पौराणिक प्रेम की कहानियों के किस्से से गूंजती है। यहाँ आकर आप किले की भव्यता और उनके इतिहास को देख सकते हैं। अगला किला है फ्रेंड्स रूपमती मंडप मांडू, मध्य प्रदेश। दोस्तों, एक सुरमई पठार पर स्थित रूपमती का मंडप विरासत और ऐतिहासिक वास्तुकला के लिए दुनिया भर में मशहूर है। यह किला मांडू शहर में स्थित है। मैदान से तीन सौ छियासठ मीटर की ऊंचाई पर रूपमती मंडप का दिलचस्प और आकर्षक वास्तुशिल्प पर्यटकों को सबसे ज्यादा पसंद आता है। इसमें चौकोर मंडप, विशाल गोलार्ध के गुंबद और मेहराब है। इस गुंबददार रूपमती मंडप से नर्मदा नदी भी नजर आती है, जो तीन सौ छियासठ मीटर नीचे बहती है। दोस्तों, मांडू राजकुमार बाज बहादुर और रानी रूपमती की पौराणिक प्रेम कहानी के लिए जग प्रसिद्ध है। मांडू के अंतिम स्वतंत्र शासक सुल्तान बाज बहादुर को मलवा की रानी रूपमती की मधुर आवाज से प्यार हो गया था। शासक ने रूपमती के आगे शादी करने का प्रस्ताव रख दिया, लेकिन रानी रूपमती ने एक शर्त रखी कि अगर राजा एक ऐसे महल का निर्माण करेंगे जहां से वह अपनी प्यारी नर्मदा नदी को देख सकती है तो वह उनसे शादी करेगी। इस प्रकार रूपमती मंडप अस्तित्व में आया और यह उन दोनों की शाश्वत प्रेम कहानी की गवाह है। अगला किला है फ्रेंड्स मस्तानी महल, शनिवारवाड़ा किला, पुणे। दोस्तों, वर्ष 1730 ईस्वी में पेशवा बाजीराव द्वारा बनवाया गया शनिवारवाड़ा किला कई ऐतिहासिक घटनाओं का गवाह रहा है। पुणे का गौरव और सम्मान शनिवारवाड़ा किला प्रथम बाजीराव और उनकी खूबसूरत दूसरी पत्नी मस्तानी का घर रह चुका है। पेशवा बाजीराव के परिवार ने उनकी धार्मिक निष्ठाओं में अंतर के कारण मस्तानी को कानूनी रूप से पत्नी के रूप में स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। इसलिए बाजीराव पेशवा ने शनिवारवाड़ा किले में मस्तानी महल का निर्माण किया। यहाँ वह दोनों साथ रहते थे। हालांकि मस्तानी का महल नष्ट कर दिया गया है और अब यह अस्तित्व में नहीं है, लेकिन इसके अवशेष आज भी मौजूद हैं। इस किले के द्वार पर अभी भी एक छोटे से नोटिस पर लिखा है कि मस्तानी दरवाजा, जिसका उल्लेख पुराने अभिलेखों में नटकशाला गेट के रूप में किया गया है। इसका नाम मस्तानी के नाम पर रखा गया था, जो कि बुंदेलखंड से आई बाजीराव की दूसरी पत्नी थी। तो दोस्तों, यह थे भारत में बने कुछ ऐसे ऐतिहासिक महल और किले जिन्हें प्यार का प्रतीक के रूप में जाना जाता है। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हुए ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।